आज है 17 जून 2024, दिन सोमवार।
Welcome back to Clean News MP. चलिए देखते हैं Madhya Pradesh की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। फेसबुक पेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
प्रदेश के साढ़े चार हजार सरकारी स्कूल्स में शुरू होगी Pre-nursery classes. Madhya Pradesh में शिक्षा स्तर को बढ़ाने के लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। पहले सीएम राइज स्कूल शुरू किए गए, इस वर्ष सरकार एक नई पहल शुरू करने जा रही है। प्रदेश के चार हजार चार सौ तिहत्तर सरकारी स्कूल से Pre-nursery classes की शुरुआत होने जा रही है। इन स्कूल्स में अठारह जून से नामांकन प्रक्रिया शुरू होने वाली है। हालांकि जिन सरकारी स्कूल्स के परिसर में आंगनबाड़ियों का संचालन किया जा रहा है, उन स्कूल्स में Pre-nursery classes शुरू नहीं होंगी। Madhya Pradesh में मदरसों के बाद missionary ashrams व NGO के स्कूल्स पर राष्ट्रीय बाल आयोग की निगाह। Madhya Pradesh के पंद्रह सौ पांच मदरसों में इस्लाम की तालीम ले रहे हिंदू बच्चों की जानकारी सामने आने के बाद अब राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग सख्त हो गया। अब मदरसों के साथ ही missionary ashrams और NGO की जानकारी भी जुटाई जा रही है। आयोग की टीम ऐसे missionary ashrams पर नजर रखेगी जिनकी शिकायतें आयोग को प्राप्त हुई या जो संदेह के दायरे में हैं। अब बादलों के बीच सफर करना होगा आसान। खजुराहो दिल्ली बनारस के लिए शुरू हुई दो एयर बस। पर्यटन नगरी खजुराहो सहित बुंदेलखंड पर अब हवाई सेवा देने वाली कंपनीज का पूरा फोकस है, इसलिए वो खजुराहो से दिल्ली बनारस की उड़ान सेवा देने की तैयारी कर ली है। इंडिगो कंपनी ने एक सौ अस्सी सीटर दो एयर बसेस को उड़ाने की तैयारी कर ली, जिसकी रोजाना बुकिंग हो रही है। पैसेंजर्स की बढ़ती डिमांड को देखते हुए अब स्पाइस कंपनी ने भी स्पेस मांगा है। Madhya Pradesh में जल स्रोतों के संरक्षण और संवर्धन का कार्य रहेगा जारी। Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कल भंवर सला तालाब में जल गंगा संवर्धन अभियान के अंतर्गत आयोजित कार्यक्रम में श्रमदान किया। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने जल गंगा संवर्धन अभियान के अंतर्गत जल स्रोतों के संरक्षण और संवर्धन के लिए सभी को संकल्प दिलाया। इंदौर से शुरू हुई पीएम श्री पर्यटन वायु सेवा, टिकट पर एक माह तक पचास प्रतिशत की छूट। इंदौर में पीएम श्री पर्यटन वायु सेवा की शुरुआत सोलह जून से हो गई। पहले दिन उज्जैन और भोपाल की उड़ानें संचालित होंगी। इसके लिए दोनों शहरों के विमान में बुकिंग फुल हो चुकी है। इसमें यात्रा करने वाले यात्रियों को एक माह तक पचास प्रतिशत की छूट टिकट पर प्राप्त हो रही है। मरीजों को मिला लंबी कतार से छुटकारा, आप घर बैठे भी ले सकते हैं डॉक्टर से अपॉइंटमेंट। MY hospital की ओपीडी में मरीजों को लंबे कतार से छुटकारा मिलने लगा है। मरीजों को अब घंटों कतार में नहीं लगना पड़ रहा, क्योंकि मोबाइल फोन के माध्यम से मरीज घर बैठे डॉक्टर से अपॉइंटमेंट ले सकता है। ओपीडी बिल्डिंग में मरीज को अपनी जानकारी देने के लिए जगह-जगह स्कैनर चस्पा किए गए हैं।
जुलाई से इंदौर एयरपोर्ट पर यात्री अपना चेहरा दिखाकर कर सकेंगे प्रवेश। इंदौर एयरपोर्ट जल्दी देश के उन चुनिंदा एयरपोर्ट पर शामिल होगा जहां पर चेहरा दिखाकर यात्रियों को एयरपोर्ट पर प्रवेश मिलेगा। प्रवेश के दौरान किसी तरह के कागज दिखाने की आवश्यकता नहीं होगी। डिजी यात्रा के उपकरण लगाने का काम लगभग पूर्ण हो चुका है। इसी माह ट्रायल भी शुरू हो जाएंगे। इसके बाद जुलाई से ये सुविधा यात्रियों को मिल सकेगी। Madhya Pradesh के 5000 पैरामेडिकल छात्र छात्राओं का भविष्य अधर में। तीन वर्ष से परीक्षा की प्रतीक्षा कर रहे Madhya Pradesh के लगभग 5000 पैरामेडिकल छात्र छात्राओं का भविष्य अधर में है। ये विद्यार्थी उन पैरामेडिकल कॉलेजेस के हैं जिन्होंने अभी तक जीएसटी जमा नहीं किया। केंद्र सरकार के निर्देश के अनुसार 1 जुलाई 2017 से कॉलेजेस के संबद्धता शुल्क पर 18 प्रतिशत जीएसटी लिया जाना है। शिप्रा शुद्धि के लिए सीएम ने किया पांच सौ अट्ठानवे करोड़ की कान डायवर्जन क्लोज डक्ट परियोजना का भूमि पूजन। मोक्षदायिनी शिप्रा नदी के जल की शुद्धि के लिए मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव और जल संसाधन मंत्री तुलसी सिलावट ने शनिवार को उज्जैन में पांच सौ अट्ठानवे करोड़ छियासठ लाख रुपए की कान डायवर्जन क्लोज डक्ट परियोजना का भूमि पूजन किया। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने उज्जैन में 20 बंदियों के लिए सपरिवार आवास करने को 3 करोड़ 25 लाख रुपए से बनाई खुली जेल का लोकार्पण किया। देश में 10 करोड़ से ज्यादा मधुमेह के रोगी गत चार साल में चौवालीस फीसद बढ़े। वर्तमान समय में प्रतिदिन योग साधना मधुमेह रोगियों के लिए अत्यंत लाभकारी और प्रभावी है। इससे कई बीमारियों को होने से रोका जा सकता है और कई गंभीर बीमारियों को नियंत्रित भी किया जा सकता है। देश में 10 करोड़ से ज्यादा मधुमेह के रोगी हैं। गत चार साल में चौवालीस फीसद बढ़े। भारतीय योग संस्थान इसमें निःशुल्क मधुमेह निवारण योग शिविर का आयोजन कर अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। खंडवा में बैकवाटर के टापुओं से प्रदेश में पर्यटन का नया अध्याय। श्री महाकाल महालोक और ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग के दर्शन के लिए आने वाले देश दुनिया के पर्यटकों को अब खंडवा जिले की बांध परियोजनाओं के बैक वाटर में उभरे दो दर्जन टापुओं पर पर्यटन की नई सौगात मिलेगी। दरअसल जगत गुरु शंकराचार्य की दीक्षा स्थली वाले क्षेत्र में इंदिरा सागर और ओमकारेश्वर बांध परियोजनाओं के बैक वाटर में उभरे टापुओं का नैसर्गिक सौंदर्य और प्राकृतिक नजारे पर्यटकों को रास आने लगे हैं। Madhya Pradesh के इन चार संभागों में मानसून पूर्व की बारिश की संभावना। Madhya Pradesh में इन दिनों कुछ जिलों में गर्मी के तेवर कम हो गए हैं। हालांकि कुछ जिलों में अभी भी तापमान 40 के पार बना है। इस बीच उमस ने भी बेहाल कर रखा है। इसके चलते लोग पसीने से लथपथ हो रहे हैं। मौसम के जानकारों का मानना है कि अभी मानसून की बारिश होने में थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा, लेकिन कुछ संभागों में बारिश के आसार हैं। कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बताई तारीख, इस दिन आएगी पीएम किसान योजना की सत्रहवीं किश्त। कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बताया कि पीएम किसान योजना सत्रहवीं इंस्टॉलमेंट 18 जून को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 9 करोड़ से अधिक किसानों के खाते में डालेंगे। काशी में आयोजित कार्यक्रम के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पीएम किसान योजना की सत्रहवीं किश्त को जारी करेंगे।
एमपी के नर्सिंग कॉलेजेस को तगड़ा झटका, एससी ने दी सीबीआई जांच की मंजूरी। Madhya Pradesh के बहुचर्चित नर्सिंग कॉलेज घोटाले में एक सौ उनहत्तर कॉलेजेस की दोबारा सीबीआई जांच कराने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने हाईकोर्ट के आदेश पर दखल न देने से साफ इनकार कर दिया। प्राइवेट नर्सिंग कॉलेजेस की याचिका को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया। करीब दो दर्जन नर्सिंग कॉलेजेस ने हाईकोर्ट के 30 मई को दोबारा सीबीआई जांच वाले आदेश को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी थी। मुख्यमंत्री बोले, प्रकृति की तबीयत भी खराब होती है, पेड़ नदियों से उसे नया जीवन मिलता है। इंदौर में इक्यावन लाख पौधे लगाने के अभियान मुख्यमंत्री मोहन यादव के आतिथ्य में शुरू हुआ। उन्होंने अभियान के लोगो, टोल फ्री नंबर और सॉन्ग लॉन्च किया। इस मौके पर अतिथियों ने कहा कि पेड़ लगाना सबसे बड़ा धार्मिक काम है। एक पेड़ लगाना मंदिर बनाने के समान है। इस अभियान के लिए मुख्यमंत्री मोहन यादव ने 20 करोड़ रुपए देने की घोषणा की। मुख्यमंत्री मोहन यादव ने कहा कि Madhya Pradesh में 7 करोड़ पौधे लगाए जाना है। प्रदेश कांग्रेस को विजयपुर उपचुनाव के लिए वरिष्ठ नेताओं पर भरोसा, समिति में नेताओं को किया शामिल। विधानसभा और उसके बाद लोकसभा चुनाव हारने के बाद एमपी कांग्रेस लगातार बदलाव कर रही है। वरिष्ठ नेताओं को साइड किया जा रहा है। इसके बाद उन्हें सफलता मिलती नहीं दिख रही। अब एक बार फिर से मध्य प्रदेश कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी ने पार्टी के वरिष्ठ नेताओं पर विश्वास दिखाया। प्रदेश के श्योपुर जिले के विजयपुर विधानसभा क्षेत्र में निकट भविष्य में उपचुनाव होगा। एक्शन में एमपी पुलिस काम्बिंग ऑपरेशन चलाकर एक रात में पकड़े 8000 अपराधी। अपराधों पर अंकुश लगाने के लिए मध्य प्रदेश पुलिस एक्शन में है। प्रदेश में लगातार अपराधियों की धरपकड़ जारी है। इस अनुक्रम में शनिवार और रविवार की दरमियानी रात प्रदेश भर की पुलिस एक साथ एक ही समय पर नाइट कॉम्बिंग ऑपरेशन पर निकली। डीजीपी सुधीर सक्सेना के मार्गदर्शन में हुए इस नाइट कॉम्बिंग ऑपरेशन में सभी जिलों में आईजी, डीआईजी, एसपी, एसडीओपी, थाना प्रभारी भोपाल और इंदौर पुलिस कमिश्नरेट के सभी अधिकारी व कर्मचारी शामिल रहे। अब खरगोन में ही स्टूडेंट्स कर पाएंगे बीएससी एग्रीकल्चर, इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन शुरू। Madhya Pradesh का खरगोन एक कृषि प्रधान जिला है। यहाँ अधिकतर लोग खेती पर निर्भर हैं। इसी को देखते हुए जिले में आजादी के बाद से कृषि महाविद्यालय की मांग लगातार की जा रही है। महाविद्यालय के अभाव में विद्यार्थियों को कक्षा बारहवीं के बाद आगे की पढ़ाई के लिए इंदौर, भोपाल, जबलपुर, रीवा जैसे अन्य शहरों की ओर रुख करना पड़ता है। लेकिन अब कृषि संकाय से जुड़े विद्यार्थियों को न तो कॉलेज का इंतजार करना होगा और न ही एग्रीकल्चर की पढ़ाई के लिए अन्य शहरों की दौड़ लगानी होगी। केंद्रीय मंत्रियों का स्वागत समारोह स्थगित। Madhya Pradesh से केंद्र में मंत्री बने छह सांसदों का राजधानी भोपाल में होने वाला स्वागत कार्यक्रम स्थगित कर दिया गया। पूर्व केंद्रीय मंत्री और भाजपा के सीनियर नेता सत्यनारायण जटिया की पत्नी के निधन के चलते कार्यक्रम स्थगित किया गया।
डॉक्टर मेहताब आलम बोले, पत्रकारिता में आ रहा साहित्य का खालीपन। बदले हालात में भी पाठक का मीडिया पर भरोसा बरकरार है। जहां तक पत्रकारिता और साहित्य का संबंध है, ये अटूट रिश्ता है। वर्तमान समय में पत्र पत्रिकाओं में साहित्य के लिए स्थान कम हुआ है, जो चिंता का विषय है। इस पर काम करने की जरूरत है। ये बातें वरिष्ठ पत्रकार डॉक्टर मेहताब आलम ने कही। वे मध्य प्रदेश हिंदी साहित्य सम्मेलन द्वारा आयोजित नीलम जयंती शब्द उत्सव के दूसरे दिन कार्यक्रम को संबोधित कर रही थी। आतंकवाद पर अमित शाह की दो टूक, बोले कश्मीर की तरह जम्मू में लागू हो शून्य आतंकवाद योजना। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने रविवार को सुरक्षा एजेंसीज को कश्मीर की तरह जम्मू संभाग में क्षेत्र प्रभुत्व और शून्य आतंकवाद योजनाओं को लागू करने का निर्देश दिया। उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी सरकार नवीन तरीकों से जम्मू कश्मीर में आतंकवादियों पर नकेल कसकर एक उदाहरण स्थापित करने के लिए प्रतिबद्ध है। कोरोना के बाद फैला मांस खाने वाला घातक बैक्टीरिया। जापान में कोविड काल के प्रतिबंधों में ढील देने के बाद एक दुर्लभ मांस खाने वाला बैक्टीरिया के कारण ऐसी बीमारी फैल रही है। National Institute of Infectious Disease के अनुसार स्ट्रेप्टोकोकस टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम एक आक्रामक बीमारी है जो संक्रमण के 48 घंटों के भीतर जान ले सकती है। 2 जून तक जापान में एसटीएसएस के 977 मामले सामने आए। बदन दर्द, सूजन, बुखार और लो ब्लड प्रेशर इसके लक्षण हैं। एनसीईआरटी की नई किताब से बाबरी मस्जिद का नाम हटाया गया। एनसीईआरटी की किताब से बाबरी मस्जिद, रथ यात्रा, कार सेवा और विध्वंस के बाद की हिंसा की जानकारी हटा ली गई। इसके अलावा किताब में बाबरी मस्जिद नाम के बजाय इसे तीन गुंबद ढांचा और अयोध्या विवाद को अयोध्या विषय के नाम से पढ़ाया जाएगा। टॉपिक भी चार की जगह दो पेज का कर दिया गया। एनसीईआरटी के डायरेक्टर ने इस मामले पर कहा कि हम पॉजिटिव नागरिक बनाना चाहते हैं, न कि वायलेंट और डिप्रेस्ड इंसान। शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने लगा दी एनटीए की क्लास। नीट यूजी 2024 के रिजल्ट में धांधली के आरोपों के बीच केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने एनटीए को भी निशाने पर ले लिया। उन्होंने कहा कि नीट मामले में किसी भी तरह की गड़बड़ी करने वालों को बख्शा नहीं जाएगा। बच्चों के भविष्य के साथ कोई खिलवाड़ बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। भारतीय रेलवे ने रचा इतिहास, लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में दर्ज हुआ नाम। देश की लाइफलाइन भारतीय रेलवे ने एक और इतिहास बना दिया। रेलवे मंत्रालय ने लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में अपना नाम दर्ज कराया। भारतीय रेलवे ने सबसे बड़ा पब्लिक सर्विस इवेंट आयोजित करके ये रिकॉर्ड बनाया है। रेलवे मंत्रालय ने ये इवेंट 26 फरवरी 2024 को 2140 जगहों पर आयोजित किया था।
तो ये थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।